Welcome to my channel Bollywood Baatein. दोस्तों, हमारी Bollywood फिल्मों में कब कौन सी फिल्म क्या कर जाए कोई कह नहीं सकता। जहां कई बड़े बजट की फिल्में सुपर फ्लॉप हो जाती है तो कहीं एक छोटे बजट की फिल्म अच्छी कमाई कर लेती है। आज हम Bollywood की ऐसी एक फिल्म की बात करेंगे जो थिएटर के लिए नहीं बनाई गई थी और ना ही थिएटर में रिलीज हुई थी, उसके बावजूद भी ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुई थी। क्या ऐसा हो सकता है? नहीं ना, लेकिन ऐसा एक फिल्म ने कर दिखाया था। आइए जाने आखिर ऐसा क्या हुआ था और कौन सी थी वो फिल्म। ये फिल्म है Laal Dupatta Mal Mal का, जो नाइनटीन एटी नाइन में बनी हिंदी टेलीविजन फिल्म है। Laal Dupatta Mal Mal का दरअसल में एक म्यूजिक एल्बम बनाया गया था और इस एल्बम में, में टोटल दस गीत थे और इस एल्बम का निर्माण किया था मशहूर संगीत कैसेट कंपनी T Series ने, जिसके मालिक थे Gulshan Kumar. इस म्यूजिक एल्बम को संगीत दिया था Anand Milind ने और गीत लिखे थे मजरूह सुल्तानपुरी ने। एल्बम Laal Dupatta Mal Mal का का संगीत ऐसा जबरदस्त हिट हुआ कि मजबूर होकर निर्माता Gulshan Kumar को इस एल्बम पर फिल्म बनानी पड़ी और फिर इस एल्बम पर फिल्म बनी फिल्म Laal Dupatta Mal Mal का, जिसका बजट था उस समय पचहत्तर लाख रुपए और इस फिल्म ने कमाए थे दो करोड़ रुपए। सबसे बड़ी ताज्जुब की बात तो इस फिल्म की ये थी कि इस फिल्म को थिएटर में आज तक रिलीज नहीं किया गया, बल्कि सिर्फ एक टेलीफिल्म बनाकर दूरदर्शन पर इसे रिलीज किया गया था। उस समय टीवी पर सिर्फ एक ही चैनल हुआ करता था, वो था दूरदर्शन। इस सब के बावजूद सिर्फ संगीत के दम पर बिना थिएटर रिलीज किए इस फिल्म ने T Series कंपनी को मालामाल कर दिया था और जबरदस्त कमाई की थी, जिसके चलते नाइनटीन एटी नाइन के साल के अंत में इस फिल्म का दूसरा पार्ट भी बनाया गया था, जिसका नाम था Phir Lahraya Laal Dupatta. इस फिल्म के दोनों ही पार्ट में मुख्य भूमिकाओं में थे साहिल चड्ढा और बेवली। फिल्म के निर्देशक थे Ravindra pipar. सिर्फ संगीत के दम बिना थिएटर में रिलीज हुई ये पहली हिंदी फिल्म है जो सुपर डुपर हिट हुई, जिसका संगीत सुनने में आज भी तरोताजा लगता है, जिसे गाया था मशहूर गायक Anuradha Paudwal, मोहम्मद अजीज, Suresh Wadekar, Udit Narayan और Pankaj Udhas ने। आज के वीडियो में बस इतना ही। यकीन है आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, सो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल Bollywood Baatein को सब्सक्राइब जरूर करें। टेक केयर दोस्तों।